So guys welcome to Play Console. आज की इस वीडियो में बात करेंगे Assassin's Creed Valhalla के बारे में और Assassin's Creed Valhalla किस कंसोल पे ज़्यादा बेटर परफॉर्म कर रहा है, Xbox Series X या फिर PlayStation 5, क्योंकि दोनों ही नेक्स्ट जनरेशन और काफ़ी पावरफुल कंसोल है। लेकिन जैसा कि हमें पता है Xbox Series X PS5 से ज़्यादा पावरफुल है, ये 12 टेराफ्लॉप्स का मशीन है और PS5 10.3 teraflops का। बट Assassin's Creed के केस में ऐसा नहीं है। तो क्या डिफरेंस है और क्यों है, इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो मेक श्योर आप इस वीडियो को पूरा देखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि इसी टाइप से मैं गेमिंग न्यूज रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूँ। Assassin's Creed Valhalla PS5 और Xbox Series X दोनों पे ही 1440p पे चल रहा है, यानी कि इसका जो नेटिव रेजोल्यूशन है, जो डायनेमिक रेजोल्यूशन है, वो 1440p है। अब यहाँ पे बहुत लोग कहेंगे कि ये तो 4K में चल रहा है 60 FPS में, लेकिन ये जो 4K है इसे अपस्केलिंग किया गया है 4K पे। असल में इसका नेटिव रेजोल्यूशन 1440p है और अपस्केलिंग करके इसे 4K में कर दिया गया है ताकि आप जब इसे 4K TV पे खेलें तो आपको एक स्मूथ और अच्छा एक्सपीरियंस मिले। और इसके अलावा ये गेम 60 FPS पे चलता है, तो यहाँ पे 4K 60 FPS का कॉम्बिनेशन है, लेकिन नेटिव रेजोल्यूशन 1440p है। लेकिन यहाँ पे इस गेम का नेटिव रेजोल्यूशन 1440p क्यों है, 4K क्यों नहीं है? तो यहाँ पे जो कंपनी ने टारगेट किया है यूबीसॉफ्ट ने, वो 60 FPS का टारगेट किया है। अगर यूबीसॉफ्ट 30 FPS का टारगेट करता है, यानी कि 30 फ्रेम रेट का, तो डेफिनेटली ये गेम 4K में चल सकता था, लेकिन यहाँ पे टारगेट किया गया है 60 FPS को, तो इसीलिए यहाँ पे FPS बढ़ाने की वजह से रेजोल्यूशन को ड्रॉप करना पड़ा है। तो यहाँ पे इसीलिए ये गेम 4K पे नहीं है, 1440p पे है। तो दोनों ही कंसोल के नेटिव रेजोल्यूशन सेम है और फ्रेम रेट भी सेम है, लेकिन यहाँ पे डिफरेंस क्या आता है? अब सबसे मेजर जो डिफरेंस है वो है इसके फ्रेम रेट को लेकर, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी जगह Assassin's Creed Valhalla में ऐसी है जो काफ़ी क्राउडेड है या फिर जहाँ पे नेचुरल इन्वायरमेंट ज़्यादा है, तो वहाँ पे जो फ्रेम रेट्स है वो ड्रॉप हो रहे हैं Xbox Series X में। Xbox Series X में PS5 से ज़्यादा फ्रेम रेट ड्रॉप्स हो रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे 60 FPS तो किया गया है, लेकिन जब आप किसी ग्राफिक्स डिमांडिंग जगह पे जाते हैं Assassin's Creed Valhalla में, तो Xbox Series X में 60 FPS से ड्रॉप होकर 50 या 55 FPS तक हो जाता है। और इवन सम केसेस में तो ऐसा भी हो रहा है कि FPS drop होकर 45 हो जा रहा है। तो 60 से 45 एक बहुत ही मेजर डिक्रीज है जो कि PS5 में आपको देखने को नहीं मिलता है। अगर आप उसी टाइम में PS5 में Assassin's Creed के उस जगह को एक्सप्लोर करेंगे तो आपका फ्रेम रेट ड्रॉप्स तो होगा, लेकिन इतना नहीं होगा जितना Xbox Series X में हो रहा है। PS5 में अबव 50 ही रहता है, 50 के नीचे ज़्यादा नहीं जाता है, लेकिन Series X में इवन 40 45 तक भी पहुंच रहा है फ्रेम रेट। तो ये एक बहुत बड़ा माइनस पॉइंट है। इतना ज़्यादा डिक्रीज होना फ्रेम रेट का ये ठीक नहीं है, वो भी नेक्स्ट जनरेशन कंसोल्स पे, क्योंकि जैसा कि हमें पता है ये गेम करंट जेन कंसोल्स को ध्यान में रखकर बनाया गया है। ये फुल नेक्स्ट जेन कंसोल का गेम नहीं है और उनके पावर को यूटिलाइज नहीं कर रहा है। और मैंने आपको अपने वीडियोस में बताया भी है कि नेक्स्ट जेन गेम आपको 2022 से पहले देखने को नहीं मिलेगा, जो कि ट्रू नेक्स्ट जेन गेम होने वाला है। तो करंट जेन के एंड साइकिल के गेम्स को चलाने में इतनी ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है। दोनों कंसोल्स में अपने अपने कुछ प्रॉब्लम्स है। Xbox Series X PS5 से ज्यादा पावरफुल है, फिर भी Xbox Series X में ज्यादा प्रॉब्लम हो रहा है Assassin's Creed Valhalla को चलाने में। और यहाँ पे अगर लोडिंग टाइम के बारे में बात की जाए तो डेफिनेटली PS5 का लोडिंग टाइम फास्ट निकल के आया है Xbox Series X से। यहाँ पे 4-5 सेकंड जो है जल्दी लोड हो जाता है PS5 में और Xbox Series X में थोड़ा सा टाइम लगता है लोड होने में गेम को कंपेयर टू PlayStation 5। But हमें जैसा कि पता है PS5 का जो SSD है वो एक अल्ट्रा फास्ट कस्टम SSD लगाया गया है, तो डेफिनेटली उसकी जो स्पीड है 5.5 GB पर सेकंड की है, तो आपको तो इतना स्पीड तो डेफिनेटली मिलेगा कि Xbox Series X से ये गेम को ज़्यादा फास्ट लोड ले। लेकिन इतनी जल्दी अभी कंक्लूजन पे जाना सही नहीं है, क्योंकि अब बहुत लोग कहेंगे कि PS5 ज़्यादा बेटर हो चुका है पावर के मामले में भी Xbox Series X से। ऐसा नहीं है, क्योंकि Assassin's Creed Valhalla में ये प्रॉब्लम हो रहा है, लेकिन अदर गेम में बहुत सारे गेम में नहीं भी हो रहा है। उसी तरफ बात करें अगर डर्ट 5 के बारे में, तो डर्ट 5 में Xbox Series X ज़्यादा अच्छा है PlayStation 5 से। PlayStation 5 का जो डर्ट 5 है वो थोड़ा डार्कर है, वहाँ पे शेडोज में थोड़ा सा इशू आता है, शेडो क्वालिटी ज़्यादा अच्छी नहीं है, लेकिन Xbox Series X में ज़्यादा बेटर है। तो उस हिसाब से Xbox Series X Dirt 5 ज़्यादा बेटर चला रहा है PlayStation 5 से, लेकिन valhalla केस में ऐसा नहीं है। तो अलग अलग गेम्स के डेवलपर जो है अलग अलग टाइप से गेम को ऑप्टिमाइज कर रहे हैं, तो ये जो है ये गेम ऑप्टिमाइजेशन का इशू है। हो सकता है पैच के साथ यहाँ पे फिक्स किया जाए इस चीज को, जो फ्रेम रेट ड्रॉप्स हो रहे हैं वो तो होना नहीं चाहिए, पैच के साथ इसे फिक्स किया जा सकता है। लेकिन फिलहाल valhalla का यही रिजल्ट निकल के आया है कि PS5 better है valhalla में। Most of the time PS5 का जो फ्रेम रेट है वो कांस्टेंट 60 रहता है, लेकिन सीरीज एस का ड्रॉप हो जाता है। उसी तरफ अगर बात करें Xbox Series S के बारे में, तो Xbox Series X का हमें पता है 1440p रेजोल्यूशन है और उसमें वो 30 FPS में गेम को लॉक चलाता है। इसमें जो है रेजोल्यूशन कम कर दिया गया है, 1080p native resolution है इसमें, और इवन सेम केसेस में 1080p से भी थोड़ा सा लो हो जा रहा है, 900p तक भी जा रहा है। तो सम केसेस में ऐसा हो रहा है valhalla में, लेकिन मोस्टली ऑफ द टाइम 1080p इसका नेटिव रेजोल्यूशन है और इसे अपस्केल कर दिया गया है 1440p तक। तो 1440p जो है इसका अपस्केलिंग वर्जन है और फ्रेम रेट जो है इसमें 30 FPS लॉक है। लेकिन Xbox Series S की यही खासियत है कि इसमें फ्रेम रेट ड्रॉप्स नहीं हो रहे हैं, ये कांस्टेंट 30 FPS पे गेम को चला रहा है, इसमें फ्रेम रेट ड्रॉप्स का इशू नहीं है जैसे Xbox Series X में है और थोड़ा PS5 में भी है। तो एक तरीके से अगर कांस्टेंट गेम प्ले के बारे में बात की जाए तो Xbox Series X बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है। अभी हमें पता है 1080p जो टीवी है वो स्टैंडर्ड रेजोल्यूशन बन चुके हैं, 1080p अब सब घर में आपको मिलते हैं। Xbox Series S 1080p gaming के लिए बहुत ही बेस्ट कंसोल है, लेकिन यहाँ पे उसके SSD को लेकर बहुत सारे इशू हैं, कैपेसिटी जो है SSD की वो बहुत कम दी गई है। तो ये है Assassin's Creed Valhalla के रिजल्ट, क्योंकि इस रिजल्ट को डिजिटल फाउंड्री ने ऑफिशियली कंफर्म किया है, जो कि एक टेक एक्सपर्ट है। अब देखते हैं फ्यूचर गेम में जो ट्रू नेक्स्ट जेन गेम हो गए उसमें PS5 और Xbox Series X में ज़्यादा बेटर परफॉर्म कौन करता है, क्योंकि ये सारे तो करंट जेन गेम है। अगर नेक्स्ट जेन गेम के बारे में बात की जाए तो बहुत सारे जो नेक्स्ट जेन गेम आने वाले हैं, जैसे GTA 6 हो गया या फिर अदर कोई गेम हो गया, तो उनमें देखना है कि नेक्स्ट जनरेशन कंसोल कैसे परफॉर्म करता है, तब हमें इनकी ट्रू कैपेसिटी, ट्रू कैपेबिलिटी का पता चलेगा। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है और आपके क्या ओपिनियन है Assassin's Creed Valhalla को लेकर, और आप PS5 परचेस करने की सोच रहे हैं या Xbox Series X परचेस करने की सोच रहे हैं, क्योंकि आपने परचेस किया नहीं होगा। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आप दोनों में से कौन सा कंसोल परचेस करने की सोच रहे हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि आने वाली अपकमिंग सारी गेमिंग न्यूज रिलेटेड वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और अगर आपको लगता है कि मेरा वीडियो हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव होता है तो आप मेरे वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, टिल then take care.